चाँद से, सूर्य से, सोलों से, सितारों से खेल, फूल से, धूल से, पतझड़ से, बहारों से खेल। ज़िंदगी खेल है, कोई नहीं साथी तो क्या। ज़िंदगी खेल है, कोई नहीं साथी तो क्या। अरे शीश पे ओढ़ के कफन और अंगारों से खेल। ये अमर पंक्तियाँ हैं। मानव प्रेम के अनन्य गायक पद्म भूषण श्री गोपाल दास नीरज की। गोपाल दास नीरज का जन्म 4 जनवरी 1925 को उत्तर प्रदेश के इटावा ज़िले के पुरावली गाँव के एक साधारण परिवार में हुआ था। नीरज जी का पूरा नाम गोपाल दास सक्सेना था। वे साहित्य जगत में नीरज के नाम से जाने जाते हैं। इनके पिता श्री ब्रिज किशोर सक्सेना का निधन जब ये छः वर्ष के थे तभी हो गया था। दुखों और संघर्षों का पहाड़ नीरज के ऊपर फैल गया। इन्होंने अपनी पढ़ाई लिखाई जो है, प्राथमिक शिक्षा, माध्यमिक शिक्षा अपने मामा के यहाँ की। प्राथमिक शिक्षा एटा में और यहीं से हाई स्कूल सन 1942 में इन्होंने प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण किया। सन उन्नीस सौ इक्यावन में इन्होंने बीए परीक्षा प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण की। बीच में आर्थिक स्थिति ठीक न होने के कारण, अनेक झंझटों और परेशानियों के कारण इन्हें छोटी मोटी नौकरियाँ करनी पड़ गई। सन उन्नीस सौ तिरपन में एमए हिंदी प्रथम श्रेणी में कानपुर के डीएवी कॉलेज से इन्होंने उत्तीर्ण किया। 1956 में अलीगढ़ के धर्म समाज कॉलेज में हिंदी के प्राध्यापक के रूप में नियुक्त हुए। इनकी पत्नी का नाम सावित्री देवी सक्सेना था। गोपाल दास नीरज मूलतः कवि और गीतकार थे। वे स्वयं कवि होना सौभाग्य मानते थे। उन्होंने कहा है कि आत्मा के सौंदर्य का शब्द रूप है काव्य। आत्मा के सौंदर्य का शब्द रूप है काव्य। अरे मानव होना भाग्य है और कवि होना सौभाग्य।
उनकी रचनाएँ हैं संघर्ष, अंतर्ध्वनि, विभावरी, प्राणगीत, आशावरी, दर्द दिया है, नीरज की पाती, तुम्हारे लिए, कारवां गुजर गया आदि इनकी सुप्रसिद्ध रचनाएँ हैं। इन्होंने सिनेमा के लिए भी बहुत मार्मिक गीत लिखे हैं जो बहुत ही लोकप्रिय हुए हैं, जैसे कारवां गुजर गया गुबार देखते रहे। दूसरा है बस यही अपराध करता हूँ, आदमी हूँ, आदमी से प्यार करता हूँ। और तीसरा जो बहुत ही चर्चित है, ए भाई जरा देख के चलो, ए भाई जरा देख के चलो। निरंतर बीमारी और संघर्ष के कारण तिरानवे वर्ष की आयु में 19 जुलाई 2018 को नई दिल्ली में सदा सर्वदा के लिए यह गीतों का सम्राट चिर निद्रा में लीन हो गया। हिंदी साहित्य जगत में अंधेरा छा गया। नीरज जी को उनकी साहित्यिक सेवाओं को देखते हुए, उनके अवदान को देखकर अनेकानेक अलंकरण प्राप्त हुए हैं। नीरज जी अनेक अलंकरणों से विभूषित रहे। भारत सरकार द्वारा नीरज जी को पद्मश्री और पद्म भूषण सम्मान दोनों मिले। भारत सरकार द्वारा उन्हें उन्नीस सौ इक्यानवे में पद्मश्री से नवाजा गया और 2007 में उन्हें पद्म भूषण सम्मान प्राप्त हुआ। उन्नीस सौ चौरानवे में यश भारती सम्मान और फिल्म फेयर पुरस्कार और साथ ही कैबिनेट मंत्री का दर्जा भी उन्हें मिला, अध्यक्ष भाषा संस्थान उत्तर प्रदेश के रूप में। हिंदी गीत के अमर शिल्पी सुप्रसिद्ध प्राध्यापक नीरज जी ने हिंदी कविता को जनमानस तक पहुंचाने में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है।
वे छायावादी काव्य धारा से प्रभावित प्रगतिवादी चेतना के रचनाकार थे। उनकी रचनाओं में सौंदर्य भावना, प्रकृति चित्रण, प्रेम भावना और विरहानुभूति के दर्शन होते हैं। मर्म स्पर्शी काव्यानुभूति, सहज, सरल और बोधगम्य भाषा के कारण हिंदी साहित्य जगत में नीरज जी बहुत लोकप्रिय हुए। उनका हिंदी साहित्य में विशिष्ट स्थान है। बच्चों, आज हम लोग चर्चा करेंगे उनके बहुचर्चित गीत जीवन नहीं मरा करता है। इस गीत का केंद्रीय भाव है जीवन में निराशा और हताशा के ऐसे कई क्षण आते हैं जब हम पूरी तरह से हार कर बैठ जाते हैं। यह कविता निराशा के इन्हीं क्षणों से हमें मुक्त कर आशा का संचार करती है। आइए कविता के प्रथम अंश का वाचन करें। जीवन नहीं मरा करता है। छिप छिप अश्रु बहाने वालों, छिप छिप अश्रु बहाने वालों, मोती व्यर्थ लुटाने वालों, अरे कुछ सपनों के मर जाने से जीवन नहीं मरा करता है। कुछ सपनों के मर जाने से जीवन नहीं मरा करता है। सपना क्या है? नयन सेज पर सोया हुआ आंख का पानी, और टूटना है उसका जो जागे कच्ची नीच जवानी। अरे गीली उम्र बनाने वालों, गीली उम्र बनाने वालों, डूबे बिना नहाने वालों, कुछ पानी के बह जाने से सावन नहीं मरा करता है, जीवन नहीं मरा करता है। जीवन में निराशा और हताशा के ऐसे क्षण आते हैं जब हम पूरी तरह हार कर बैठ जाते हैं। नीरज जी की यह कविता निराशा के इन्हीं क्षणों से हमें मुक्त करती है। जब व्यक्ति कहीं पर उसकी संकल्पना, उसकी कल्पना, उसका स्वप्न पूरा नहीं होता तो वो टूट जाता है और टूट करके निराश होकर के बैठ जाता है। ऐसे व्यक्तियों के लिए नीरज जी कहते हैं कि जो निराश हैं, अपने जीवन में इच्छित फल को प्राप्त नहीं कर पाए, वे दुखी हैं, हताश हैं, तो कवि सलाह देते हुए कहते हैं कि सपनों के टूट जाने से, सपने, इच्छाएं, भविष्य के बड़े-बड़े सपने लोग देखते हैं, लेकिन अगर एक आध, एक दो स्वप्न उनके पूरे नहीं हुए तो वो भरभरा जाते हैं, टूट जाते हैं, निराश हो जाते हैं। तो वही कवि कहता है कि सपनों के टूट जाने से, अपेक्षाओं की पूर्ति न होने से जीवन समाप्त नहीं हो जाता। इसीलिए अपने उन सपनों के टूटने से आहत होकर छुप छुप कर रोने से, आँसू रूपी मोती व्यर्थ बहाने से कुछ हासिल नहीं होगा। जीवन आगे बढ़ने का नाम है। इसीलिए सूक्त कहता है, चरैवेति चरैवेति प्रचलामः निरंतरम। चलते रहो चलते रहो चलते रहो, गतिमान रहो। अब प्रश्न ये उठता है कि स्वप्न या इच्छा है क्या? स्वप्न जो है, नेत्र रूपी सैया पर सुसुप्तावस्था में पाया जाने वाला अश्रु है। स्वप्न जो है, ये नेत्र रूपी सैया पर सुसुप्तावस्था में पाया जाने वाला अश्रु है। जिस प्रकार निद्रावस्था में व्यक्ति स्वप्न देखता है, स्वप्निल संसार में विचरण करता रहता है, अचानक स्वप्न भंग होने पर उसी प्रकार से परेशान हो जाता है, जिस प्रकार की निद्रा पूर्ण होने के पूर्व जगा दिया जाए। वह चिंताग्रस्त होने लगता है, चिंतित होने लगता है। और कहा गया है, चिंता जो है वो चिता के समान शरीर को जला डालती है। चिंता चितायाम दहंती कायम, काया को, शरीर को वह जला देती है। व्यक्ति जो है, जो अपनी इच्छाओं की पूर्ति न होने से वह दुखी हो जाता है, उसका शरीर क्षीण होने लगता है, तो कवि ऐसे लोगों को संदेश देते हुए कहते हैं, प्रेरित करते हैं कि इच्छाओं की पूर्ति न होने से रोने वालों, अपने नेत्रों से अश्रुपात करके अपने शरीर को क्यों गीला कर रहे हो? आपकी इच्छा रूपी जलधारा के प्रवाहित होने पर भी जीवन रूपी सावन की हरियाली समाप्त नहीं हो जाती। संकट की घड़ी में भी सावन की तरह हरा भरा जीवन यापन करना चाहिए। अब इसमें आइए अलंकार देखते हैं। नयन सेज, नयन रूपी सैया, इसमें रूपक अलंकार है। और डूबे बिना नहाने वालों, बिना डूबे नहाना विरोधाभास है, मतलब बिना डूबे ही नहा लेना। और इसमें भाषा शुद्ध हिंदी, खड़ी बोली और भाषा में प्रवाह एवं लयात्मकता दर्शनीय है। आइए पढ़ते हैं कविता का दूसरा अंश।
खोता कुछ भी नहीं यहाँ पर, खोता कुछ भी नहीं यहाँ पर, केवल जिल्द बदलती पोथी, पहने सुबह धूप की धोती, वस्त्र बदल कर आने वालों, चंद्र खिलौना के खोने से, चंद खिलौना के खोने से बचपन नहीं मरा करता है, जीवन नहीं मरा करता है। इसमें जीवन की नश्वरता का वर्णन कवि ने किया है। जीवन नश्वर है, खोता कुछ भी नहीं यहाँ पर। व्यक्ति यहाँ कुछ खोता नहीं है, व्यक्ति से कुछ गुमता नहीं है, वो लेकर के ही क्या आया है। क्योंकि किसी के द्वारा इस संसार में कोई वस्तु खोई नहीं जाती, क्योंकि सब कुछ ईश्वर द्वारा प्रदत्त है। इस संसार की जितनी वस्तुएं हैं वे सब ईश्वर द्वारा प्रदत्त हैं, ईश्वर द्वारा दी गई हैं, इसलिए खोने का दुख नहीं होना चाहिए। जिस प्रकार पुस्तक का ऊपरी आवरण फट जाए, जीर्ण शीर्ण हो जाए, तो उसके स्थान पर हम लोग नवीन आवरण लगा लेते हैं। उसी प्रकार शरीर के नष्ट होने पर आत्मा पुनः दूसरे शरीर में प्रवेश कर जाती है। भगवान कृष्ण ने गीता में भी यही बात कही है, जिस प्रकार से वस्त्र पुराना हो जाने पर व्यक्ति बदल करके नया वस्त्र धारण कर लेता है, उसी प्रकार से आत्मा पुराने शरीर का परित्याग करके नवीन वस्त्र धारण कर लेता है। तो क्योंकि आत्मा जो है वो अजर अमर है। चांदनी रात के अवसान होने के पश्चात प्रातःकालीन जो सूर्य है वह अपनी स्वर्णिम धूप बिखेर कर संसार को प्रकाशित कर देता है। कवि कल्पना करता है, कवि की कल्पना देखिए कि मानो सुबह धूप रूपी धोती पहनकर पुराने वस्त्रों को छोड़कर नवीन वस्त्र धारण कर ली हो। जिस प्रकार से नन्हे मुन्ने बच्चे चंद्रमा को खिलौना समझकर उसे पाने के लिए मचल उठते हैं, उसे पाने का प्रयास करते हैं, लेकिन सवेरा होते होते चांद जो है वो छिप जाता है, चांद डूब जाता है। तो क्या बच्चों का जो बचपन है वो समाप्त हो जाता है? ना, उससे बचपन समाप्त नहीं होता।
इस अंश में प्रवाह और लयात्मकता दर्शनीय है। आइए कविता का तीसरा अंश सुनते हैं, पढ़ते हैं। लाखों बार गगरियाँ फूटी, लाखों बार गगरियाँ फूटी, सिकन न आई पनघट पर। अरे लाखों बार कश्तियाँ डूबी, चहल पहल वो ही है तट पर। अरे तम की उम्र बढ़ाने वालों, लौकी आयु घटाने वालों, लाख करे पतझर कोशिश पर उपवन नहीं मरा करता है, जीवन नहीं मरा करता है। जीवन में अनेक उतार चढ़ाव आते हैं, लेकिन इन उतार चढ़ावों, संघर्षों, कठिनाइयों के कारण क्या जीवन समाप्त हो जाता है? नहीं। कवि यही संदेश दे रहा है इस अंश में। कवि का कहना है कि लाखों बार गगरिया फूटी, जलाशयों में जल भरते समय अनेक बार कलश टूटे, गगरियाँ, कलश, छोटे छोटे घड़े जो होते हैं आपस में जब टकराते हैं तो ठोकर लगने से वो टूट जाते हैं। फिर भी पनघट में किसी प्रकार की निराशा परिलक्षित नहीं होती, वह अनवरत पनघट भरा रहता है, लोग पानी भरने के लिए पनघट पर पहुंचते रहते हैं। इसी प्रकार लाखों बार कश्तियां डूबी, अनेक बार समुद्री जहाज डूब जाते हैं। समुद्री यात्रा के दौरान जहाज और नाव जलमग्न हो जाते हैं, लेकिन क्या समुद्री मार्ग रुक जाता है? क्या वहाँ की चहल पहल समाप्त हो जाती है? क्या सामुद्रिक व्यापार रोक दिया जाता है? नहीं, वह अनवरत चलता रहता है। तम की उम्र बढ़ाने वालों, लौकी अश्रु घटाने वालों। कवि जो है उन व्यक्तियों को आगाह कर रहा है जो अज्ञानता रूपी अंधकार और रूढ़िवादी प्रवृत्ति से प्रेरित होकर पुरानी घटनाओं से दुखी एवं निराश हो चुके हैं और उस निराशा के कारण चिंतित होकर के अपने शरीर को जला रहे हैं, अपने शरीर को गला रहे हैं। तो कवि इन्हें अभिप्रेरित करते हुए कहता है कि समुद्र में कितने भी तूफान आए, लेकिन जीवन में कितने भी तूफान आए, कितने भी संकट आए, लेकिन वह लोग चिंता करके जीवन रूपी प्रकाश की आयु को कम कर देते हैं। इस जीवन रूपी उद्यान में चाहे जितने भी तूफान आए, आंधियां आए, थपेड़े आए, लेकिन उसे समाप्त नहीं कर पाते। बगीचे में आने वाला पतझड़ उसका कोई नुकसान नहीं कर पाता, वह पुनः हरा भरा हो जाता है। इसी प्रकार से जीवन में संकट आएंगे, तूफान आएंगे, उतार चढ़ाव आएंगे, लेकिन इससे व्यक्ति को निराश नहीं होना चाहिए। कवि यही संदेश दे रहा है कि जीवन में आने वाले उतार चढ़ाव आपके जीवन को, आपके भविष्य को समाप्त नहीं कर पाते, इसलिए इनसे घबराना नहीं चाहिए और इन तूफानों का, इन संकटों का मजबूती के साथ स्वागत करना चाहिए और मजबूती मजबूती के साथ उनसे उन्हें निपटाना चाहिए। कमर कस कर कस कर तैयार रहना चाहिए कि जो जीवन में संकट आएंगे हम उनको बड़ी मुस्तैदी के साथ झेलेंगे। इसमें सिकन आई पनघट पर, ये मानवीकरण अलंकार है। भाषा सहज, सरल, सुबोध और प्रवाहमयता से युक्त है। कविता का अंतिम अंश है, आइए पढ़ते हैं। लूट लिया माली ने उपवन, लूट लिया माली ने उपवन, लूटी न लेकिन गंध फूल की। तूफानों तक ने छेड़ा पर खिड़की बंद न हुई धूल की। अरे नफरत गले लगाने वालों, सब पर धूल उड़ाने वालों, कुछ मुखड़ों की नाराजी से दर्पण नहीं मरा करता है। इस अंश में कवि नीरज ने कर्मशील व्यक्तियों को सत्कर्म की ओर अग्रसर रहने की प्रेरणा दी है। लूट लिया माली ने उपवन, बगीचे में खिले हुए पुष्पों को माली तोड़ कर ले जाता है, लेकिन क्या पुष्प अपनी सुगंध खत्म कर देते हैं, भूल जाते हैं? पुष्प डाली से अलग होने पर भी अपनी वास्तविक सुगंध सलामत रखते हैं, उनकी सुगंध समाप्त नहीं होती। लुटी न लेकिन गंध फूल की। माली ने जब बगीचे से पुष्पों को तोड़ा तो पुष्प की गंध समाप्त नहीं होती। इसी प्रकार से जो कर्मठ लोग हैं, यदि उनसे किसी ने छेड़छाड़ की, उन्हें आगे बढ़ने से रोका, गतिरोध पैदा किया, तो उनकी जो यशः सुरभि है, यशः गंध है, कर्म करने की जो माने कर्म करने की जो प्रेरणा उनको मिली है जीवन में, वो कर्म करते ही रहते हैं।
उसी प्रकार मृत्यु रूपी माली अगर किसी कर्मठ व्यक्ति को ग्रसित कर लेता है तो अच्छे कर्म करने वाले व्यक्ति के जो कर्म हैं, वे अमर हो जाते हैं, अमर रहते हैं, उसे लोग याद करते हैं, वो समाप्त नहीं हो जाते। वो अच्छे मार्ग पर चल रहा था और अकर्मण्य व्यक्तियों ने, ये तूफान रूपी जो अकर्मण्य व्यक्ति हैं या नफरत से जो नफरत पैदा करने वाले लोग हैं, ये सब मार्ग के रोड़े बनते हैं। लेकिन जो कर्मठ व्यक्ति है उसका केवल एक ही उद्देश्य होता है कि इस जीवन का उद्देश्य नहीं है, इस जीवन का उद्देश्य नहीं है श्रांत भवन में टिक रहना, किंतु पहुंचना उस सीमा तक जिसके आगे राह नहीं। ये महाकवि प्रसाद की पंक्तियां हैं। तो जिस समय अच्छे मार्ग पर कोई व्यक्ति चल रहा है, उस समय अकर्मण्य व्यक्तियों द्वारा उसके अच्छे कार्यों को रोकने का प्रयास किया गया, फिर भी वह व्यक्ति आगे बढ़ता ही रहा। जिस प्रकार चाहे कितने ही दरवाजे खिड़कियां बंद कर दी जाएं, लेकिन धूल वहां प्रवेश कर ही जाती है। उसी प्रकार कर्मशील व्यक्ति अपने गंतव्य को प्राप्त ही कर लेता है। कुछ व्यक्तियों की नाराजगी से जिस प्रकार दर्पण न देखने पर उस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता, उसी प्रकार कर्मठ व्यक्ति पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। इस काव्यांश की भाषा सहज और सरल है, माधुर्य गुण की छटा दर्शनीय है। अब सवाल ये उठता है कि इस समूचे समूची कविता में कौन सी पंक्तियां हैं जो हमारे जीवन में आशा का संचार करती हैं। कुछ सपनों के मर जाने से जीवन नहीं मरा करता है, लाखों बार गगरियां फूटी शिकन आई पनघट पर। तीसरी पंक्ति है, लाखों बार कश्तियां डूबी चहल पहल है वो ही तट पर। और चौथी पंक्ति होगी, लाख करे पतझड़ कोशिश पर उपवन नहीं मरा करता है। लाखों बार कश्तियां डूबी चहल पहल है वो ही है तट पर, लाख करे पतझड़ कोशिश पर उपवन नहीं मरा करता है। इसी प्रकार एक सवाल उठता है कि मोती व्यर्थ लुटाने वालों में मोती क्या है।
अरे इच्छाओं की पूर्ति न होने पर व्यक्ति निराश होकर रोते हैं। आँखों से प्रवाहित होने वाला जो अश्रु है, उसे ही कवि ने मोती कहा है। तम की उम्र बढ़ाने वालों, लव की आयु घटाने वालों, कविता की इन पंक्तियों में किस तरह के लोगों को कवि ने संबोधित किया है? तो वास्तव में कविता की इन पंक्तियों में कवि नीरज जी ने उन लोगों को संबोधित किया है कि जो किन्हीं कारणों से दुखी होकर निराश हो चुके हैं या पुरानी घटना को वर्तमान में हृदय में संजोकर अज्ञान रूपी अंधकार में जीवन यापन कर रहे हैं। कवि का कहना है कि व्यक्ति को आशावादी होना चाहिए, हमेशा सकारात्मक सोच वाला होना चाहिए। फिर कवि आगे उदाहरण देकर के कहता है कि जिस प्रकार पनघट पर कई बार गगरियों के टूट जाने से पनघट पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता, उसी तरह से समुद्र तट पर नावों के कई बार डूबने से तट पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा करता। तो वहाँ आज भी चहल पहल बनी हुई है, चाहे वो पनघट हो या समुद्र का तट हो। उसी प्रकार व्यक्ति को भी उत्तरोत्तर अग्रसर होना चाहिए, आगे बढ़ते रहना चाहिए, गतिमान बने रहना चाहिए। लूट लिया माली ने उपवन, लूट लिया माली ने उपवन, लूटी न लेकिन गंध फूल की। इन पंक्तियों में कवि क्या संदेश देना चाहता है? आपने पढ़ा है इसको, बीच में देखा है। जिस प्रकार माली के द्वारा उपवन से फूल तोड़ लिया जाता है, अर्थात वृक्ष से उन्हें अलग कर दिया जाता है, लेकिन पुष्प का जो स्वाभाविक गुण है, अर्थात सुगंध बिखेरना, अर्थात सुगंध बिखेरना, वह अपना स्वाभाविक गुण समाप्त नहीं करता। ठीक उसी प्रकार मृत्यु रूपी माली इस शरीर को नष्ट कर देने के बाद भी उस व्यक्ति के द्वारा किए गए अच्छे कार्य हमेशा लोग जो हैं याद किए जाते हैं। ठीक उसी प्रकार ये जो मृत्यु रूपी माली है, यह व्यक्ति के शरीर को नष्ट कर देता है, लेकिन उसकी जो यशः सुरभि है, उसका जो सुकर्म है, उसके द्वारा व्यक्ति लोग उसे याद करते हैं, उससे उसके अच्छे कार्यों को हमेशा याद किया जाता है। अर्थात उन यादगार पलों में वह व्यक्ति उन्हीं के माध्यम से जीवित रहता है। जीवन नहीं मरा करता है, यह जो कविता है, इसकी उपयुक्तता पर हम विचार करें कि ये कितनी उपयुक्त है। वास्तव में मानव जीवन में सुख, दुख, लाभ, हानि, जय, पराजय का जो काल चक्र है हमेशा चलता रहता है। और व्यक्ति जो है सुख में अधिक आनंद की अनुभूति करता है, लेकिन दुख के समय वो घबरा जाता है और वो पूर्ण रूप से हतोत्साहित हो जाता है, निराश हो जाता है। ऐसे समय में कवि ने इस कविता के माध्यम से मानव को जीने की प्रेरणा दी है, संदेश दिया है कि उन्हें कभी निराश नहीं होना चाहिए। चाहे जितने संकट आए फिर भी विचलित नहीं होना चाहिए। जैसे जो महापुरुष हैं, जो जो कर्मठ व्यक्ति हैं, संपत्तौ च विपत्तौ च महताम एक रूपता। जो महापुरुष हैं, जो कर्मठ लोग हैं, वे संपत्ति और विपत्ति में एक समान रहते हैं, वे विचलित नहीं होते। तो चाहे जीवन में जितने भी संकट आए फिर भी विचलित नहीं होना चाहिए। हमेशा सुख, दुख, नफरत, प्यार, लाभ, हानि सभी कुछ सहन करते हुए जीवन यापन करना चाहिए। इसीलिए यह शीर्षक बहुत ही सार्थक और उपयुक्त है। चंद खिलौनों के खोने से बचपन नहीं मरा करता है। वास्तव में नन्हे मुन्ने बच्चे चंद्रमा को खिलौना समझकर उसे पाने के लिए मचल उठते हैं, लेकिन चंद्रमा को पाते कहाँ हैं, उसे प्राप्त नहीं कर पाते। अर्थात प्रातःकाल होने पर जब चंद्रमा आकाश में विलीन हो जाता है, छिप जाता है, तो बच्चे निराश होते हुए भी वे आगे की ओर बढ़ जाते हैं। तो क्या बच्चों का बचपन समाप्त हो जाता है? नहीं। इसी प्रकार से दूसरा भाव यह भी हो सकता है कि थोड़े से खिलौने के खो जाने से या टूट जाने से, नष्ट हो जाने से बचपन समाप्त नहीं हो जाता। वह अन्य वस्तुओं की ओर आकर्षित हो जाता है। कौन? बच्चा। उसी प्रकार कुछ स्वप्नों के टूट जाने से जीवन समाप्त नहीं हो जाता। इस प्रकार यह गीत प्रेरक गीत है, प्रेरणा देने वाला गीत है और नीरज की का यह गीत अजर और अमर है।